नमस्कार, anokhi multimedia इस चैनल में आप लोग को फिर से स्वागत है। तो आज हम लोग एक kila के दृश्य देखेंगे जो कि एक बहुत अच्छा दृश्य है। बहुत पता करने के बाद इस जगह का हम लोग को पता चला है। तो आज घूमते घूमते उस गांव के करीब पहुंच चुके हैं। यहाँ से लगभग एक किलोमीटर की दूरी पर है। तो चलते हैं आगे, देखते हैं। आप लोग को ये बोर्ड नज़र आ रहा होगा, यहाँ से एक किलोमीटर की दूर है। तो अब हम यहाँ से वीडियो को फास्ट करेंगे ताकि वीडियो बहुत बड़ा ना हो। तो देखिए यहाँ पे एक बोर्ड आपको suryapura लिखा हुआ नज़र आ रहा है। तो अब लग रहा है कि हम लोग गांव में प्रवेश कर रहे हैं। तो देखिए ये एक पोखरा दिख रहा है जिसके करीब अब हम लोग पहुंच चुके हैं। यहाँ से थोड़े ही दूर पर अब वो kila आएगा। ये जो दिन सीन देख रहे हैं ये एक मंदिर है जो जोड़ा मंदिर के नाम से प्रसिद्ध है और ये माँ भगवती की मंदिर है। तो आगे चलते हैं। तो देखिए ये आप लोग को एक गेट नज़र आ रहा होगा। अभी वीडियो फास्ट ही है लेकिन बहुत जल्द स्लो हो जाएगी। आगे इस गेट के जो ही प्रवेश करेंगे तो ये जो गेट है ये करीब करीब पच्चीस फीट या तीस फीट के हाइट पर है, जो हम काफ़ी दूर से लिए हुए हैं। अब इसमें हम प्रवेश कर रहे हैं। तो ये मेन गेट है और ये जो टूटा हुआ दिख रहा है आप लोग को, यही वो kila ka khandhar के जैसा बच चुका है। तो इसके अंदर भी हम जाएंगे आगे। यहाँ पर देखिए ये जो उजला पेंट नज़र आ रहा है, यहाँ पे दुर्गा जी की मूर्ति रखा जाता है। इस गांव के लोग से पता करने पर हमको अभी मालूम चला है कि यहाँ पे हर साल दशहरा मनाया जाता है। और इसके पीछे ये जो kila का दीवार बच गया है। तो ये देखिए अभी हम लोग उसके मेन गेट के सामने पहुंच चुके हैं। ये जो गेट देख रहे हैं ये करीब करीब पंद्रह फीट या बीस फीट के आसपास ये भी गेट की ऊंचाई होगी। तो ये मेन गेट था। इस गेट से पता चला है कि घोड़ा वगैरह भी उस किले में प्रवेश कर जाता था। तो इस गेट में अभी ताला लॉक है, तो हम लोग दूसरे रास्ते से अंदर जाएंगे। ये मेन गेट है जो कि उस समय काफ़ी अच्छा दिख रहा होगा, फिर भी आज इसका देखिए।
देखिए हम अंदर प्रवेश कर चुके हैं। ये दूसरा रास्ता से आए हुए हैं, चूँकि मेन गेट बंद था। तो ये पूरा ये देख रहे हैं पेड़ वगैरह पूरा लग गया है। तो ये जो आंगन है ये फर्स्ट आंगन है, तो इसमें अंदर आ चुके हैं। अब देख रहे हैं कैमरामैन हमारे दिखाएंगे आपको। इधर देखिए अभी अभी ये जो गेट जो आगे से दिखाए थे उसका ये पीछे से नज़ारा है। देख लीजिए पूरी तरह से टूटा हुआ है, उसमें बहुत सारे पेड़ जम चुके हैं। ये दीवार जो दिख रहे हैं ये पूरा टूट गया है। ये देखिए उस समय का बनाया हुआ है बरामदा है, इसके पीछे रूम है, सारा टूट चुका है। तो देखिए उसके अंदर अब हम लोग प्रवेश कर रहे हैं, बरामदे के अंदर चले गए हैं। तो ये देखिए इधर कुछ है नहीं, ये इस तरह का डिजाइन बनाया हुआ है। ये जो ईंट देख रहे हैं कितना पतला पतला है, उस समय यही ईंट चलता था। तो इसका आगे देखिए क्या देखने को मिल रहा है। अभी हम भी तो पहली बार आए हैं यहाँ पर, तो जैसे जैसे देखेंगे वैसे वैसे आप लोग को कुछ बताते चलेंगे। देखिए ये एक इधर से रास्ता मिला, इधर देखिए, अरे वाह, इतना सुंदर दृश्य उस समय कैसा लग रहा होगा आप लोग कल्पना कर सकते हैं। ये कितना दो मंजिला मकान बनाया गया है और ये कितना अच्छा लग रहा है आज, तो उस समय कितना अच्छा लग रहा होगा। तो ये पूरा इसका ये छत आप देख रहे हैं, तो नीचे ये पूरी तरह से घास वगैरह जम कर खराब हो चुका है, दीवार सब टूट रहा है, इसका अवशेष केवल बच चुका है। ऊपर में देख रहे हैं ये सब कोई कोई आकर तोड़ दिया है पूरा और कुछ अपने से टूटा हुआ है। तो देख लीजिए हमारे कैमरामैन ध्रुव कुमार कितने अच्छे से दिखा रहे हैं इस दृश्य को। ये जो सेकंड आंगन है, ये सुने हैं हम लोग इसमें सात आंगन है, लेकिन बाहर से हमको पता चला कि छः आंगन को ही हम आप लोग को दिखा सकते हैं, एक आंगन पूरी तरह से लॉक है। तो देखिए ये ये जो रास्ता दिख रहा है इसी रास्ते से हम लोग इस आंगन में सेकंड वाले में प्रवेश किए हैं। ये पेड़ भी है यहाँ पर, ये फूल का एक गाछ लग चुका है। तो इधर से देखिए ये बरामदा जो है ये पूरी तरह से इसका छत भी टूट गया है।
तो ये जो पेड़ देख रहे हैं, ये पेड़ अब समझ सकते हैं कि पेड़ ये जो है पूरी तरह से सूख गया है। तो ये अब समझिए कि कितना पुराना किला है कि ये जो पेड़ है वो जम कर और टूट कर और सूख गया है, तो कितना साल उसको जम कर टूट कर और सूखने में लगा होगा। तो देखिए इधर हम लोग आए हैं। यह जो जगह दिख रहे हैं जहाँ पे अभी हम खड़े हैं, ये काफ़ी डरावना देखने में लग रहा है। ये पेड़ के चारों तरफ ये जो बर क्या बोलते हैं वो नीचे लटका हुआ है, आप लोग अच्छी तरह से देख रहे हैं। ये सुरन भी इसमें जम गया है। तो देखिए ये जगह जो है बहुत ख़तरनाक है, यहाँ पे बहुत रिस्क लेकर हम आए हुए हैं। इसका छत भी हम आप लोग को आगे दिखाएंगे। तो चलते हैं यहाँ से। इधर ये देखिए, ये हौदा के टाइप का बनाया हुआ है, उस समय इसमें कुछ हुआ करता होगा। ये जो दीवार में पेड़ जम गया है उसका जड़ दिख रहा है सामने। इधर से ये डिजाइन बनाया हुआ है जो ताखा उस समय कहा जाता था, आज देखने को नहीं मिलता है। ये सब दीवार में पहले बनाया जाता था। ये दीवार की हालत आप देखकर समझ सकते हैं कि ये कितना पुराना होगा और कितना ख़तरनाक अभी बनकर तैयार है। फिर भी हम आए हैं यहाँ पर। ये छत देखिए, इसका पूरा कंडी जो है गायब है और पटिया केवल टिका हुआ है उस पर। तो इस किला के बारे में थोड़ा सा हम बता दें। ये जो किला है ये सूरजपुरा का गढ़ बोला जाता है और ये raja Radhika रमण सिंह का किला था, जो राजा हुआ करते थे यहाँ पे। तो देखिए आगे फिर इस पर चर्चा करेंगे। अभी हम जा रहे हैं एक मोबाइल के सहारे से, इधर अंधेरा थोड़ा सा है तो देख रहे हैं आप लोग को फ्लैश नज़र आ रहा होगा। तो इधर हम अंदर जा रहे हैं, उधर देखते हैं क्या मिलता है। तो देखिए ये काफ़ी डरावना जगह है। यहाँ पर केवल ये चमगादड़ ही चमगादड़ नज़र आ रहा है। अंधेरा है चूँकि चमगादड़ अंधेरा में रहता है। तो वहाँ से अब हम वापस आ रहे हैं, उधर कुछ है नहीं। तो इधर अंधेरा है। तो आगे अब हम इस बरामदे में आ चुके हैं। इस तरह के इसमें कई बरामदा है। तो इधर हम आगे जाकर देखते हैं आगे क्या है। तो थोड़ा सा इधर ये जो लंबा दरवाज़ा दिखाई दे रहा है, इधर हम जा रहे हैं।
इधर क्या मिलता है आप लोग को खुद देखने को मिलेगा। ये बहुत खतरनाक जगह है। देखिए यहाँ पे सारा दीवार ये टूट चुका है, उसमें पेड़ वगैरह जम चुके हैं। तो आगे तो कुछ है नहीं यहाँ पे एक, लेकिन कुआं दिख रहा है हमको, उस कुएं को भी हम दिखा दे रहे हैं। देखिए थोड़ा सा इधर दिखाइए दर्शक को। देखिए यहाँ पे कुआं में पानी है कि नहीं, हम भी देख ले रहे हैं थोड़ा सा। तो देखिए इस कुएं में पानी तो नज़र नहीं आ रहा है, लेकिन कुछ कुछ देखिए आप लोग को स्पष्ट दिख रहा होगा। यहाँ पे ईंट लकड़ी वगैरह इसमें यहाँ के स्थानीय जो लोग हैं वो डाल दिए हैं। इस तरह से करना नहीं चाहिए, फिर भी ये जो पुराना धरोहर है इसको बचा के रखना चाहिए था इस गांव के लोगों को, लेकिन इन लोगों ने पूरा बर्बाद करके रख दिया है। यहाँ पे आज हम अंदर जब प्रवेश किए तो हमको मालूम चला। तो इधर इस साइड देखिए ये सीढ़ी है उस ज़माने का, जो कि पूरी तरह से टूटा हुआ है, चढ़ने के लायक भी नहीं है, चढ़ने पर फंस जाएगा, इसलिए हम ऊपर नहीं जा पा रहे हैं। तो देख लीजिए ये कैसा सीढ़ी है, उसका स्थिति क्या है। तो इधर से अब हम लोग उसी रास्ते से वापस आ रहे हैं। तो वहाँ से हम वापस आ गए फिर इस आंगन में, और इधर एक हमको गुफा के तरह नज़र आ रहा है। तो यहाँ पे हम उसमें प्रवेश कर रहे हैं। काफ़ी ये डरावना जगह देख देखने में लग रहा है। तो इसमें हम अंदर अभी प्रवेश करके देखते हैं आगे क्या है। देखिए काफ़ी अंधेरा है और इधर से एक दरवाज़ा जैसा लगा हुआ है, उसमें हम प्रवेश कर रहे हैं। शायद ये राजाओं का कुछ छिपाने वाला जगह बनाया गया हो उस समय, क्योंकि राजा महाराजा लोग अपने आप को सुरक्षा ज़्यादा किया करते थे। तो ये छिपने वाला कोई जगह होगा। यहाँ पे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, एकदम बिल्कुल अंधेरा है और काफ़ी डर सा महसूस हो रहा है। तो फिर भी हम आगे चलते हैं। ये फ्लैश आप लोग को नज़र केवल आ रहा होगा, काफ़ी एकदम अंधेरा है। तो यहाँ पे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, केवल चमगादड़ की आवाज़ें सुनाई दे रही है। यहाँ पे हम आवाज़ आप लोग को हो सकता है दिखाएं सुनाई दे रहा हो। तो यहाँ से अब हम वापस आएंगे। आगे कुछ नहीं है, पूरा दीवार आगे से बंद है और इधर से जाने में लगा कि उधर कुछ होगा, लेकिन कुछ है वैसा नहीं। तो अब हम यहाँ से भी रिटर्न आ रहे हैं। यहाँ से देखिए अब हम रिटर्न होते हुए तुरंत बाहर निकल रहे हैं।
देखिए यहाँ पे अब हम रिटर्न होके आ गए। तो थोड़ी सी देखिए ये आगे से कैसा देखने में लग रहा है। तो थोड़ी सी उसकी चर्चा कर दे। ये किला rajaradhikaramanprasad का था, जो हम पहले बता चुके हैं आप लोग को। तो इसके बारे में आगे बताएंगे। ये शायद तीसरा आंगन है और यहाँ से अब हम लोग रिटर्न होंगे। अब देख रहे हैं कहाँ से रास्ता मिल रहा है ताकि अगला जगह पर हम लोग चले जाएं। तो देखिए इधर जा रहे हैं, यहाँ कुछ है नहीं। ये उस समय के हर आंगन के आगे चारों तरफ बरामदा टाइप का था, उसके पीछे एक रूम था। और ये छत आप लोग देख रहे हैं पूरी तरह से क्षतिग्रस्त है। ये दीवार का भी हालत वही है, देख लीजिए। ये पाया बनाया हुआ है, उस समय पिलर नहीं हुआ करता था तो पाया पर ही डिजाइन बना करता था। तो यहाँ से अब हम लोग दूसरे तरफ जाने की कोशिश कर रहे हैं, देख रहे हैं कहाँ से हमको रास्ता मिल रहा है। तो इधर से देखिए ये जो छत है गायब है, केवल लकड़ी बचा हुआ है, उसके ऊपर दरवाज़ा है जो आप लोग को दिख रहा होगा। तो यहाँ से अब हम आगे जाएंगे दूसरे आंगन में। तब तक के लिए ये जो वीडियो है यहीं पर हम बंद करेंगे। इसके आगे जो है part 2 में दिखाएंगे, क्योंकि पूरा किला जो है आज हम इस वीडियो में दिखा सकते थे, लेकिन थोड़ा सा वीडियो लंबी होने के कारण अब यहीं पर हम बंद कर रहे हैं। क्योंकि ये जो देख लीजिए यही ढाबा के आगे अब हम लोग जो है अब थोड़ा सा लंच कर लेंगे और लंच करने के बाद फिर हम आपको part 2 में इस वीडियो के बारे में दिखाएंगे। तो अब हम बंद कर रहे हैं।